Everyone, welcome back to Hindi with Richa channel. आज हम बात करने वाले हैं UGC NET Hindi की unit 6 हिंदी उपन्यास। आप लोगों को पता है, यदि किसी को नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ, यूजीसी नेट के एग्जाम फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। यदि अभी तक किसी ने एग्जाम फॉर्म फिल नहीं किया है तो जाकर कर लीजिएगा। और मैं आपको जो भी आज की क्लास में बताऊंगी वो जून वाले एग्जाम को फोकस करते हुए बताऊंगी। तो आप लोगों को पता है जो मेरे से जुड़े हुए हैं, जब भी हम कोई यूनिट शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम रचनाएं देखते हैं कि उस यूनिट में कौन-कौन सी रचनाएं लगी हुई है। तो यदि मैं हिंदी उपन्यास इस यूनिट की बात करूं तो मैं आपको बता देती हूँ, आज की क्लास में हम ये देखने वाले हैं कि हमारे सिलेबस में कौन-कौन सी रचनाएं लगी है unit 6 में और हमें उन रचनाओं में किन-किन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना है। और मैं आपको बता देती हूँ, उपन्यास बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा का मतलब यह है कि बड़े होते हैं उपन्यास, तो मतलब पूरे पढ़ पाना बहुत मुश्किल है जून वाले एग्जाम के लिए अभी के लिए। यदि किसी ने पहले पढ़ लिया है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिन्होंने ये कंप्लीट नहीं पढ़े है उपन्यास तो उनके लिए मैं बस यही बताऊंगी कि कौन-कौन से पॉइंट है, यदि आपने अभी तक वे भी नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिएगा ताकि आपके जून वाले एग्जाम में हेल्प करे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर सिलेबस देखेंगे। यहाँ पर पहला उपन्यास है देवरानी जेठानी की कहानी, गौरी दत्त का ये उपन्यास है। परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास, गोदान प्रेमचंद। देखो, यदि आपने गोदान अभी तक नहीं पढ़ा है तो गोदान से हमेशा पंक्ति पूछी जाती है, तो गोदान उपन्यास आपको बिल्कुल कंप्लीट पढ़ना है। पढ़ने सारे ही कंप्लीट है क्योंकि अब ज़्यादा डीपली क्वेश्चन आने लगे हैं, लेकिन प्रयास कीजिएगा कि यदि अभी तक कोई ऐसा है जिसने गोदान भी नहीं पढ़ा तो गोदान तो पढ़ ही लीजिएगा। आगे शेखर एक जीवनी, हजारी प्रसाद द्विवेदी बाण भट्ट की आत्मकथा। अच्छा, यहाँ पर मैं एक चीज़ बता देती हूँ, जैसे अज्ञेय शेखर एक जीवनी भाग 1, यहाँ पर जो शेखर एक जीवनी है उसके दो भाग है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है भाग 1, तो यानी हमारे सिलेबस में जो है वो भाग 1 ही लगा हुआ है, तो हमें भाग 1 ही पढ़ना है, भाग 2 नहीं पढ़ना है। फिर है फणीश्वरनाथ रेणु मैला आंचल, यशपाल झूठा सच। झूठा सच के भी दो भाग है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं लिखा है प्रथम भाग या द्वितीय भाग, तो इसका मतलब है कि आपको कंप्लीट झूठा सच पढ़ना है, उसके दोनों भाग आपको पढ़ने हैं। अमृतलाल नागर मानस का हंस, भीष्म साहनी तमस, श्रीलाल शुक्ल राग दरबारी, कृष्णा सोबती जिंदगी नामा, मन्नू भंडारी आपका बंटी, जगदीश चंद्र धरती धन्य अपना। तो ये हमारे सिलेबस में उपन्यास लगे हुए हैं। तो देखो, जब भी मैं कोई यूनिट शुरू करती हूँ तो सबसे पहले आपको इनका कालक्रम करवाती हूँ।
एक दो स्टूडेंट का मैसेज आया था, उन्होंने वे बोल रहे थे कि मैम आपने पहले करवाया हुआ है। हाँ बिल्कुल मैंने ये पहले करवाया हुआ है, लेकिन ये मैंने दिसंबर वाले बैच में करवाया था। तो जब हम नए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जून वाले एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो मुझे तो दोबारा से सारी चीज़ें पढ़ानी होगी, क्योंकि सिलेबस थोड़ी चेंज हुआ है कि जो हमारा कंटेंट बदल जाएगा, चीज़ें तो वही रहेगी। यदि गोदान उपन्यास हमारे सिलेबस में लगा है तो वो हमें हर बैच में पढ़ाना होगा, जून वाले एग्जाम में भी पढ़ाना होगा और दिसंबर वाले में भी पढ़ाना होगा। तो ये नहीं है कि यदि हम एक चीज़ पहले पढ़ चुके हैं। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, यदि कोई चीज़ हम बार बार पढ़ रहे हैं, जब भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं, जितनी बार पढ़ते हैं रिवीजन होता है। तो यदि आपने एक चीज़ एक बार पढ़ ली उसका कोई फ़ायदा नहीं है यदि आप उसका रिवीजन नहीं करते हैं। तो ये जो क्लास है जून वाले बैच के लिए है, जो अभी बिल्कुल जून का पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो मैंने आपको उपन्यास तो बता दिए है कि आपके सिलेबस में कौन-कौन से लगे हुए थे। अब यहाँ पर उनका कवर फोटो मैंने रखा है ताकि आपको परेशानी ना हो बुक लेने में, क्योंकि बाद में फिर मैसेज आते हैं कि कवर फोटो भेज दीजिए, तो मैंने यहाँ पर सभी का रखा हुआ है। अब हम चलते हैं कालक्रम पर, जो कि आपको पता है कि मैं सबसे पहले कालक्रम ही करवाती हूँ। और इस बार जो अभी एग्जाम हुआ था हमारा मार्च में होता, पाँच मार्च को, उसमें भी इनमें से पांच रचनाएं दी हुई थी और उनका कालक्रम पूछा था। आप खुद जाकर चाहे देख लीजिएगा क्वेश्चन पेपर, मैंने भी सोल्व करवाया हुआ है, चाहे वो देख लीजिएगा या वेबसाइट पर डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन जो रचनाएं हमारे सिलेबस में लगी हैं वहाँ से कालक्रम वाले क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, उसमें कोई भी डाउट नहीं है, कोई भी क्वेश्चन पेपर आप देख लीजिए। तो कालक्रम की बात करें हम, देवरानी जेठानी की कहानी 1870, परीक्षा गुरु अठारह सौ बयासी, गोदान 1936। और एक काम और कीजिएगा, 1936 में जो भी रचनाएं प्रकाशित हुई है उनको एक जगह नोट कर लीजिएगा, क्योंकि 1936 काफ़ी बार पूछा जाता है, क्वेश्चन आता भी है कि निम्न में से कौन सी रचना 1936 में प्रकाशित नहीं है। तो इसलिए थोड़ा ध्यान से आप एक बार देख लीजिएगा। जो भी जब आप पढ़ते हैं, जो भी आपको लगता मतलब आता है आपके पढ़ते हुए कि 1936 में प्रकाशित हुई है, तो उसको एक जगह नोट करते हुए जाइएगा। आगे चलते हैं, शेखर एक जीवनी का जो प्रथम भाग है वो 40 में प्रकाशित हुआ था, लेकिन कहीं कहीं किसी बुक में इकतालीस भी लिखा मिलता है, तो आप दोनों याद कर लीजिएगा। बाणभट्ट की आत्मकथा 1946, मैला आंचल उन्नीस सौ चौवन, झूठा सच दो भाग है, पहला भाग हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित और दूसरा भाग हुआ था 1960 में। राग दरबारी उन्नीस सौ अड़सठ, आपका बंटी उन्नीस सौ इकहत्तर, मानस का हंस उन्नीस सौ बहत्तर, धरती धन्य अपना 1972, तमस 1973, जिंदगी नामा उन्नीस सौ उनासी। तो ये तेरह उपन्यास हमारे पाठ्यक्रम में लगे हुए हैं और इनका कालक्रम हमें याद होना चाहिए और प्रकाशन वर्ष भी याद होना चाहिए। आगे चलते हैं, फिर जो रच हमारी में जो उपन्यासकार है, मतलब जो हमारे में उपन्यास लगे हुए हैं तेरह उपन्यास, उनके जो रचनाकार है उनके भी कालक्रम हमें याद होना चाहिए। गौरीदत्त का समय है 1836, लाला श्रीनिवास दास 1850, प्रेमचंद 1880, यशपाल 1903, हजारी प्रसाद द्विवेदी 1904, अज्ञेय 1911, भीष्म साहनी 1915, अमृतलाल नागर 1916, फणीश्वरनाथ रेणु 1921, कृष्णा सोबती 1925, श्रीलाल शुक्ल 1925, जगदीश चंद्र 1930, मन्नू भंडारी 1931। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है, आपको इनका पूरा कालक्रम याद होना चाहिए। जो ये स्लाइड है पीछे उपन्यास के कालक्रम की और उपन्यासकार के कालक्रम की, ये दोनों आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, क्योंकि एक बार आपने क्लास देख ली तो आपको याद नहीं होने वाला है। इनको एक जगह नोट कर लीजिएगा और जब भी आप पढ़ते हैं रिवीजन करते हैं तो इनका भी रिवीजन कर लीजिएगा, जब भी आपके ये कालक्रम याद हो जाएंगे। नहीं तो यदि आप ये मानकर चलते हो कि एक बार हमने क्लास देख ली और हमें याद हो गया तो ये गलतफहमी है, ऐसे एक बार में याद नहीं होता, आपको नोट्स बनाने पड़ेगी। आगे चलते हैं, फिर अब बात करेंगे कि हमें यूनिट छः में क्या-क्या पढ़ना चाहिए, किन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। देखो, जब भी हमको यूनिट पढ़ते हैं, चाहे उपन्यास हो, नाटक हो, कहानी हो, आपका पहला प्रयास ये रहना चाहिए कि हम उसे पूरा कंप्लीट पढ़ें, क्योंकि आजकल बहुत डीपली क्वेश्चन आने लगे हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि आपका एक भी, मतलब जैसे हिंदी उपन्यास, कहानी, नाटक, इन यूनिट में से आपके कम से कम क्वेश्चन गलत हो, तो आप प्रयास कीजिएगा कि आप बिल्कुल खुद से भी पूरा उपन्यास पढ़ ले, क्योंकि जो खुद से पढ़ते हैं उसकी बात अलग ही होती है। तो बिल्कुल भी ये इग्नोर मत कीजिएगा कि नहीं हमने मतलब ऐसे ही ऊपर ऊपर से पढ़ लिया, नहीं, आप प्रयास कीजिए कि आप बिल्कुल एक बार पूरी रचना कंप्लीट पढ़ ले। और देखो, कहानी, नाटक और निबंध, ये तीन विधाएं तो ऐसी है जो आपको कंप्लीट पढ़ लेनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा बड़ी नहीं है। कहानी भी आप आराम से पढ़ लेंगे, निबंध भी और नाटक भी। अब चलते हैं उपन्यास पर, क्योंकि उपन्यास थोड़े बड़े हैं, मैं भी मानती हूँ, तो इसके लिए एक तरीका है कि थोड़ा कुछ उपन्यास कंप्लीट पढ़ लिया जाए और जो थोड़े बहुत जो हमारे बाकी उपन्यास है उनके बारे में हमें सारी जानकारी हो, उनके पात्रों की, विषय वस्तु की, मतलब हर चीज़ हमें पता हो। चलते हैं अब यूनिट छः में। यदि मैं बात करूँ सबसे पहले तो आपको जितने भी हमारे सिलेबस में उपन्यास लगे हुए हैं, जो उनके उपन्यासकार है, मान आपके में गोदान लगा हुआ है तो प्रेमचंद हुए, तो आपको प्रेमचंद के बाकी भी सभी उपन्यास याद होने चाहिए विद प्रकाशन वर्ष।
जैसे मन्नू भंडारी आपके में लगी हुई है तो उनके बाकी उपन्यास भी याद होने चाहिए। अमृतलाल नागर भी आपके सिलेबस में है, उपन्यास है मानस का हंस, तो अमृतलाल नागर के आपको बाकी भी सभी उपन्यास याद होने चाहिए विद काल क्रम, और प्रयास कीजिएगा कि उनकी विषय वस्तु भी आपको याद हो। उसके बाद चलते हैं सभी उपन्यास के पात्रों की सूची जरूर बना लें। यहाँ से एक क्वेश्चन कंफर्म है, एक या दो आ जाते हैं पात्रों में से। फिर गोदान उपन्यास, तमस आपका बंटी, ये उपन्यास जरूर पढ़ ले। जरूर क्यों पढ़ ले? क्योंकि उपन्यास मैंने आपको बताया कि काफ़ी बड़े हैं, तो अगर आप सारे नहीं पढ़ पा रहे हैं ये तीन तो जरूरी पढ़ ले, क्योंकि इनसे काफ़ी डीपली क्वेश्चन आते हैं, पंक्ति भी आती है। उसके बाद सभी उपन्यास की समरी पढ़ ले, मतलब यदि आप पूरा उपन्यास नहीं पढ़ रहे हैं तो उनके बारे में आपको जानकारी तो हो कि इस उपन्यास में है क्या, और उनकी जो विषय वस्तु है वो एक जगह नोट कर ले। उसके बाद सभी उपन्यास की प्रमुख पंक्ति के नोट्स बना ले। ये यदि आप गूगल पे सर्च करोगे या यूट्यूब पे ही, मतलब आपको ये पंक्ति मिल जाएगी, मेन मेन मिल जाएगी। उसके बाद है रामचंद्र तिवारी, रामचंद्र शुक्ल और बच्चन सिंह। इन बुक से एक बार सिलेबस में लगे सभी उपन्यास और उपन्यासकार के विषय में जरूर पढ़ ले। तो ये छह पॉइंट है, आपको इन छह पॉइंट पर काम करना ही है। आपको सभी उपन्यासकार के सभी उपन्यास भी याद होने चाहिए, पात्रों की सूची तो आपकी बनी होनी चाहिए। और गोदान, तमस आपका बंटी प्रयास कीजिएगा कंप्लीट पढ़ ले। और जो बाकी उपन्यास है उनकी विषय वस्तु आपको एक जगह नोट करनी है, उनकी समरी पढ़ लेनी है, और जो उपन्यास है उनकी प्रमुख पंक्ति के नोट्स बना ले। और उसके बाद जो आलोचनात्मक समीक्षा भी हमको पढ़नी होती है वो हमको पढ़नी है रामचंद्र तिवारी, रामचंद्र शुक्ल, बच्चन सिंह की बुक से पढ़नी है। तो ये काम हमें करना है, छह पॉइंट है, इसमें एक पॉइंट रह गया वो भी ऐड कर लीजिएगा। जितने भी उपन्यास के हमें भूमिका मिलती है वो जरूर पढ़नी है। भूमिका से क्वेश्चन बनते हैं, इस बार भी आए थे। मानस के हंस की भूमिका से क्वेश्चन आया था और मैला आंचल की भूमिका से क्वेश्चन आया था। तो भूमिका वाला तो मैं आपको करवा दूंगी। अब मैं बात करती हूँ मैंने आपको क्या करवाया हुआ है इन पॉइंट में से। तो देखो मैं आपको बता देती हूँ, जब मैंने ये क्लास ली थी, जो हमारा भी एग्जाम हुआ है उससे पहले मैंने ये यूनिट करवाई थी। तो यदि आप यहाँ पर प्ले लिस्ट में जाओगे मेरे चैनल पर तो आपको ये मिलेगी यूनिट छः हिंदी उपन्यास UGC NET HINDI 2022-23, ठीक है। इसमें मैंने आपको तीन क्लास है जो आपको देख लेनी चाहिए। मतलब अगर क्या कहते हो आपको जो मैंने पीछे पॉइंट बताए उनको कवर करना है तो, तो देखो ये पात्र और विषय वस्तु के, इसमें आपको सभी तेरह उपन्यास के पात्र और विषय वस्तु मिल जाएगी। उसके बाद जो मैं आपको बता रही थी कि रामचंद्र तिवारी की बुक से भी हमको ये उपन्यास पढ़ने हैं, वो भी मैंने आपको करवाया हुआ है। और सभी उपन्यासकार के सभी उपन्यास आपको एक जगह मिल जाएंगे। तो ये तीन क्लास है जो आपको कर लेनी चाहिए। इससे अलग जो मैं आपको पॉइंट करवा कर दूंगी, एक तो भूमिका वाला मैं आपको जरूर करवा कर दूंगी, भूमिका वाला आपको मिलेगा क्योंकि एक दो दिन में मैं देख लूँगी जिन जिन उपन्यास में भूमिका दी हुई है उनके एक जगह पीपीटी बनाकर मैं आपको करवा दूंगी। भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार भी क्वेश्चन आए थे।
उसके बाद यदि मैं बात करूँ, एक वीडियो मैं आपको उपन्यास पर करवाऊंगी, जैसे नाटक पर मैंने आपको करवाई थी। नाटक पर यदि आपने देखी होगी तो आपको पता होगा, जो हमारे पिछले एग्जाम हुए 2020, 21, 22, उनमें जितने भी क्वेश्चन इस यूनिट से आए हैं वो मैं आपको करवा कर दूँगी। यानी कि यदि मैं हिंदी उपन्यास यूनिट की बात करूं तो 2020, 21 और 22 में जितने भी क्वेश्चन आए हैं इस यूनिट से, वे मैं आपको एक जगह करवा दूंगी। तो वो क्लास आपके लिए हेल्पफुल होगी, आपको ये पता चल जाएगा कि हमारे क्वेश्चन किस तरह के आ रहे हैं और हमें कैसे सॉल्व करना है, और एक दो क्वेश्चन रिपीट भी होते ही है। यदि आप नेट के एग्जाम की बात करें या किसी और एग्जाम की बात करें, मेरा मानना यह है कि 20% जो है एग्जाम प्रीवियस ईयर में से रिपीट होता है, 20% तो होता ही है, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो। तो मेरा मानना है कि जितना ज़रूरी पढ़ना है उतना ही ज़रूरी एमसीक्यू भी सोल्व करना है, तो वो मैं आपको करवा कर दूंगी 2022, 21 और 22 के एक ही पीपीटी में मैं हिंदी उपन्यास वाली यूनिट के कंप्लीट करवा दूंगी। तो एक तो वो क्लास मैं आपको लेकर आऊँगी हिंदी उपन्यास पर, और जो ये तीन क्लास है, ऐसा नहीं है कि मैं जून वाले बैच में नहीं करवाऊंगी, जब एग्जाम डेट आ जाएगी तो हम एक बार ही इनका रिविजन कर लेंगे, क्योंकि अभी मेरा फोकस उन चीज़ों पर है जो अभी तक नहीं हुई है। एक तो भूमिका जरूर करनी है हमें हिंदी उपन्यास की, और एक पीवाईक्यू करने, तो ये दो क्लास तो कंफर्म है आपकी हिंदी उपन्यास पर आने की, और तीन क्लास आपकी ये हो चुकी है पहले। तो यदि अब भी आपको इन पांच क्लास के अलावा आप चाहते हो कि हिंदी उपन्यास वाली यूनिट में हमें और कोई चीज़ भी पढ़नी है तो आप मुझे कमेंट कर कर बता दीजिएगा, वो भी मैं आपको करवा दूंगी। तो तीन क्लास ये हो गई, और एक हो गई हमारी पीवाईक्यू जो मैं आपको करवा कर दूंगी, और एक क्लास हो गई हमारी भूमिका पर। उसके बाद भी यदि आपको लगता है कि हिंदी उपन्यास में कोई चीज़ रह गई है तो वो आप मुझे बता दीजिएगा। और देखो, मैंने पहले ही कहा है, खुद से आपको प्रयास करना है कि जितनी रचनाएं हमारे पाठ्यक्रम में लगी है हम कंप्लीट पढ़ लें। अब भी यदि आपका कोई डाउट है तो आप मुझको ईमेल आईडी पर भेज दीजिएगा, या आपका कोई भी डाउट है तो ईमेल आईडी पर भेज दीजिएगा। और हमारी क्लास की जो पीडीएफ लेने के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। और यदि अब भी मतलब आपको अगर मेल नहीं करते हो तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं सभी के कमेंट पढ़ती भी हूँ और रिप्लाई भी देती हूँ। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी, यूजफुल लगी, हेल्पफुल लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।